नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel BCS basic physics में। दोस्तों, हमने boardexam2021 को मद्देनजर रखते हुए महत्वपूर्ण प्रश्नों का संग्रह किया है और उस सीरीज में आज हम थर्ड चैप्टर लेकर चल रहे हैं, विद्युत विभव। दोस्तों, हम इस चैप्टर के मोस्ट इंपॉर्टेंट जो Objective questions हैं, short answer type के क्वेश्चंस हैं और numerical questions के ऊपर फोकस करेंगे। दोस्तों, इस चैप्टर में से एक numerical question आना निश्चित है, 100% एक numerical question आएगा। इसके साथ में इसमें से short answer type का क्वेश्चन पूछे जाने की पूरी प्रबल संभावना है। मॉडल पेपर को देखते हुए उसमें ब्लैंक वाला जो क्वेश्चन था वो short answer type के क्वेश्चंस के रूप में था। Objective type का क्वेश्चंस भी आ सकता है, छोटे क्वेश्चन आने की प्रबल संभावना है। तो यहाँ से आप देखेंगे, हम इस वीडियो को स्टार्ट कर रहे हैं और इस वीडियो में आप देखेंगे महत्वपूर्ण प्रश्नों का संग्रह। देखिए दोस्तों, पहला जो क्वेश्चन है वो है कि किसी बिंदु आवेश से नियत दूरी पर विद्युत क्षेत्र 50 वोल्ट प्रति मीटर है तथा विभव 300 वोल्ट है, तो यह दूरी है। इसका मतलब ये हुआ कि हमें E की वैल्यू दे रखी है, V की वैल्यू दे रखी है, E और V के मध्य हम संबंध स्थापित करेंगे। दोस्तों, E बराबर हम जानते हैं V अपॉन D होता है। तो इस क्वेश्चन के अंदर है V का मान तो ये है, सॉरी ये है E का मान विद्युत क्षेत्र का, और ये है V का मान। तो V का मान तो है 300। तो यहाँ से हमें दोस्तों इस D की वैल्यू फाइंड आउट करनी है। तो 300 बट्टे में D बराबर E की जो वैल्यू है वो है 50। तो यहाँ से आप देख लीजिए D is equal to आ गया है 300 अपॉन 50। तो एक जीरो से एक जीरो कैंसिल हो गया, 6 आ गया और मीटर में आ गया। तो इसमें सही ऑप्शन सही रहेगा। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे आप लोग। दोस्तों, जो सेकंड क्वेश्चन है वो है कि एक वर्ग के कोनों पर आवेश चित्र की भांति रखे हैं, माना इसके केंद्र पर विद्युत क्षेत्र ई वेक्टर तथा विद्युत विभव V है। यदि A तथा B पर रखे आवेश सी तथा डी पर रखे आवेशों से परस्पर प्रतिस्थापित कर दिए जाएं तो क्या होगा। देखिए इन सभी आवेशों के कारण से इस बिंदु ओ पर जो विद्युत क्षेत्र है वो है ई वेक्टर, और इन सभी आवेशों के कारण से बिंदु ओ पर विद्युत विभव है V। यहां से आप देखेंगे कि यदि हम ए और बी वाले आवेशों को सी और डी पर ले आएं तो यहाँ वाला यहाँ आ जाएगा, यहाँ वाला यहाँ आ जाएगा। तो देखिए दोस्तों बिंदु ओ की इन आवेशों से जो डिस्टेंस है वो सेम रहती है, आवेशों का परिमाण सेम रहता है, इस कारण से जो विद्युत विभव है वो अपरिवर्तित रहेगा। किसी एक आवेश के कारण से जो विद्युत विभव होता है वो होता है दोस्तों के क्यू अपॉन में आर के इक्वल। तो यहां पर के क्यू और आर इनका मान नहीं बदला, क्यों? तो आवेश जितने आवेश पहले हैं परस्पर बदल देने पर भी आवेश की मात्रा उतनी ही रहेगी तथा बिंदु ओ से उनकी जो डिस्टेंस है वो भी उतनी रहेगी, इसलिए जो विभव है वो अपरिवर्तित रहता है। वैसे ही देखा जाए तो यहाँ पर प्लस क्यू आवेश के कारण से इस माइनस क्यू आवेश के कारण से विद्युत विभव शून्य हो जाएगा और इन दोनों आवेशों के कारण से भी विद्युत विभव शून्य हो जाएगा। कुल विद्युत विभव शून्य है और परस्पर चेंज कर देंगे तो भी विद्युत विभव शून्य ही रहेगा। इसका मतलब है कि V अपरिवर्तित रहता है। तो यहाँ पर इस ऑप्शन में बता रखा है कि V बदल जाता है तो ये ऑप्शन नहीं आएगा। इसमें यह कह रहा है कि दोनों बदल जाते हैं तो ये भी ऑप्शन नहीं आएगा। तो स और द में से हो सकता है। अब यहाँ पर देखेंगे दोस्तों इस प्लस वाले आवेश के कारण से जो विद्युत क्षेत्र है वो इधर, इस प्लस वाले आवेश के कारण से विद्युत क्षेत्र इधर, और माइनस वाले आवेश के कारण से इस आवेश के कारण से इस डायरेक्शन में, इस डी पर रखे आवेश के कारण से इस डायरेक्शन में, और परिणामी जो विद्युत क्षेत्र होगा वो इस डायरेक्शन में होगा। अब ये क्वेश्चन में कह रहा है कि यदि हम इनको परस्पर बदल दें, इसका मतलब ये हो गया है कि बिंदु ए, बी और सी, डी पर जो आवेश हैं वो अब किस तरीके से होंगे। यहाँ पर है माइनस क्यू, यहाँ पर भी माइनस क्यू, यहाँ पर प्लस क्यू, यहाँ पर प्लस क्यू। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर बिंदु ओ पर, इस बिंदु ओ पर अब इस प्लस क्यू के कारण से इधर, इस प्लस क्यू के कारण से इधर, इस माइनस क्यू के कारण इधर, इस माइनस क्यू के कारण इधर, और जो परिणामी विद्युत क्षेत्र है वो इस डायरेक्शन में होगा। तो विद्युत क्षेत्र की जो डायरेक्शन है सिर्फ वो चेंज होती है, विद्युत क्षेत्र बदल जाता है। तो यहाँ पर विद्युत क्षेत्र बदल जाता है, जबकि इसमें ये कह रहा है इस ऑप्शन में कि दोनों अपरिवर्तित रहते हैं। तो दोस्तों विद्युत क्षेत्र बदल जाता है, इस कारण से ये ऑप्शन नहीं आएगा। अर्थात ये जो द ऑप्शन है वो इस क्वेश्चन का सॉल्यूशन होगा। ई बदल जाता है, वी अपरिवर्तित रहता है, द इसमें आंसर आएगा। अगला जो हमारा क्वेश्चन है वो देखिए दोस्तों क्या है। अगला क्वेश्चन थर्ड जो क्वेश्चन है वो है कि एक विद्युत क्षेत्र में एक जो विद्युत क्षेत्र है उसमें किसी बिंदु पर विद्युत विभव का मान 200 वोल्ट है, तो एक इलेक्ट्रॉन को वहां ले जाने में किया गया कार्य कितना होगा। दोस्तों इस क्वेश्चन को एक बार समझ लीजिए। हमें इस क्वेश्चन के अंदर V का मान दे रखा है, वोल्टेज हमें दे रखा है 200 वोल्ट और हमें कार्य पूछा है। तो कार्य बराबर होता है Q इंटू वी और Q का मान यहाँ पर है इलेक्ट्रॉन के आवेश के बराबर। इलेक्ट्रॉन का जो आवेश होता है वो होता है माइनस में एक पॉइंट छः गुणा दस की घात माइनस उन्नीस कूलाम। यहाँ पर आवेश का मान चिन्ह सहित पुट करेंगे तो दोस्तों यहाँ पर आ जाएगा माइनस में एक पॉइंट छः गुणा दस की घात माइनस उन्नीस और ये V का मान है वो है 200। तो यहाँ से W is equal to क्या निकल कर आ रहा है, इसको जब दो से इसे यहाँ पर मल्टीप्लाई करेंगे तो माइनस में तीन पॉइंट दो गुणा दस की घात सत्रह जूल हमें आंसर मिलने वाला है। तो इसमें ये जो ए ऑप्शन है इसका सॉल्यूशन है ए। दोस्तों इसमें से numerical questions पूछे जाने की प्रबल संभावना है, इसलिए हमने numerical क्वेश्चनों को अधिक से अधिक इस वीडियो में समावेशित किया है। अगला जो क्वेश्चन है वो देखिए कि एक 200 मीटर त्रिज्या के आवेशित गोलीय चालक के पृष्ठ पर 500 वोल्ट विद्युत विभव है, केंद्र से 1.5 मीटर दूरी पर विद्युत विभव होगा। इसका सॉल्यूशन भी समझ लीजिए कि हमारे पास में जो क्वेश्चन है उसमें बता रखा है कि एक खोखला गोला है और उस गोले के ऊपर हमने आवेश दे रखा है, इस तरीके से आवेश उसके पृष्ठ पर ही रहता है। अब गोलीय चालक के पृष्ठ पर इस बिंदु पर जो विभव है V पृष्ठ पर हमें दे रखा है 500 वोल्ट और केंद्र से 1.5 मीटर, इसकी रेडियस है 2 मीटर। तो यहाँ से ये कह रहा है कि 1.5 मीटर पर कोई बिंदु P है जहाँ पर विद्युत विभव क्या होगा। तो दोस्तों यदि ये खोल, गोलीय चालक गोला है तो आवेश इसके पृष्ठ पर रहेगा और अंदर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता शून्य रहेगी तथा विद्युत विभव समान रहेगा। V अंदर एक समान रहता है और उसका मान जितना पृष्ठ पर होता है उतना ही होता है। और पृष्ठ के ऊपर हमें क्वेश्चन में बता रखा है 500 वोल्ट है तो अंदर भी दोस्तों इतना ही रहने वाला है। तो इसका जो ऑप्शन आएगा वो आएगा द 500 वोल्ट, इसका सॉल्यूशन होगा।
अगला जो हमारा प्रश्न है, अगला जो क्वेश्चन है, पांचवा क्वेश्चन, वो देखिए दोस्तों क्या है। पांचवें क्वेश्चन में हमें पूछा है कि एक ऐसे क्षेत्र में जहां विद्युत क्षेत्र की तीव्रता ई का मान शून्य है, उस क्षेत्र में दूरी के साथ परिवर्तन होगा। एक बार इस क्वेश्चन को समझ लीजिए। इस क्वेश्चन में हमें बता रखा है कि एक ऐसे क्षेत्र में जहां विद्युत क्षेत्र ई का मान शून्य है तो उस क्षेत्र में दूरी के साथ परिवर्तन क्या होगा। तो हम एक रिलेशन जानते हैं, E equal to minus D V by D R. यदि विद्युत क्षेत्र की तीव्रता शून्य है तो इसका मान आ गया शून्य के इक्वल, और यदि किसी राशि का अवकलन यदि जीरो होता है तो वो जो राशि है वो दोस्तों होती है कांस्टेंट। तो यहाँ पर ये जो v है वो कांस्टेंट होगा, स्थिरांक होगा, इसमें भी द ऑप्शन आएगा, स्थिरांक रहेगा, द इसका सॉल्यूशन होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए दोस्तों, सिक्स क्वेश्चन देखिए, एक इलेक्ट्रॉन को दूसरे इलेक्ट्रॉन की ओर ले जाने पर निकाय की स्थितिज ऊर्जा बढ़ती है, घटती है, उतनी ही रहती है या शून्य हो जाती है। इस क्वेश्चन को एक बार समझ लीजिए कि हमें दो इलेक्ट्रॉन दे रखे हैं और दोनों इलेक्ट्रॉनों को यदि हम एक दूसरे की ओर ले जाएं तब उनकी स्थितिज ऊर्जा में किस तरीके से परिवर्तन आता है। दो आवेशों के मध्य जो स्थितिज ऊर्जा का फॉर्मूला है U equal to K Q one Q two upon R हम जानते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर ये जो दोनों ही आवेश है Q1 तथा Q2, ये दोनों ही आवेश इलेक्ट्रॉन हैं, दोनों ही ऋणात्मक आवेश हैं। तो ऋणात्मक और ऋणात्मक के कारण से जो स्थितिज ऊर्जा है वो धनात्मक प्राप्त होगी। आर कम करने पर, तो आर कम करने पर U का मान बढ़ेगा, U का मान बढ़ता है, U का मान बढ़ता है। तो R का मान कम करने पर, क्योंकि यहाँ पर एक दूसरे की ओर ले जा रहे हैं दोनों आवेशों को, तो R का मान कम हो जाएगा। R का मान कम होने पर स्थितिज ऊर्जा बढ़ती है। इसे हम इस तरीके से भी समझ सकते हैं कि इलेक्ट्रॉन और इलेक्ट्रॉन दोनों ऋणावेशित पार्टिकल होते हैं और दोनों के मध्य प्रतिकर्षण बल लगता है। प्रतिकर्षण बल बढ़ने पर स्थितिज ऊर्जा भी बढ़ जाती है। तो इसका जो आंसर है वो आएगा स। आगे जो हमारा क्वेश्चन है वो देखिए, क्या दो समविभव पृष्ठ परस्पर काट सकते हैं? तो देखिए दोस्तों इसका जो आंसर है वो है नहीं, क्योंकि कटान बिंदु पर विद्युत विभव के दो मान होंगे। तो इस short answer type के क्वेश्चन का आंसर है नहीं। इसका यदि हम रीजन बताएं तो आप समझ लीजिए कि समविभव पृष्ठ एक ऐसा पृष्ठ होता है जिसके ऊपर विभव समान होता है। तो दो यदि समविभव पृष्ठ एक दूसरे को काटते हैं तो उसका अर्थ ये हो गया है कि दोनों के विभव कटान बिंदु पर समान हो गए, जो कि संभव नहीं है। जैसे ये हमारे पास में एक समविभव पृष्ठ है, ये कोई दूसरा समविभव पृष्ठ है, इसके ऊपर विभव का मान V1, इसके ऊपर विभव का मान V2, लेकिन ये जहां से ये काट रहा है, जिस बिंदु पर ये कट रहे हैं तो उस बिंदु पर तो विभव V1 और V2 दोनों बराबर हो जाएंगे, जो कि संभव नहीं है दोस्तों। तो दोनों समविभव पृष्ठ एक दूसरे को नहीं काट सकते, क्योंकि, क्योंकि समविभव पृष्ठों के कटान बिंदु पर, समविभव पृष्ठों के कटान बिंदु पर विभव के दो मान होंगे, विभव के दो मान होंगे, जो कि संभव नहीं है, जो कि असंभव है। इसका अर्थ ये हो गया है दोस्तों कि यदि हम दो समविभव पृष्ठ लेते हैं तो वो दोनों एक दूसरे को कभी भी प्रतिच्छेद नहीं करेंगे। इसके पश्चात जो अगला हमारा क्वेश्चन है वो देखिए क्या है कि किसी आवेश के कारण अनंत पर विभव कितना होता है। तो अनंत पर विभव का जो फॉर्मूला है कैसे ज्ञात करेंगे? अनंत पर हम विद्युत विभव को शून्य मानकर चलते हैं। वैसे मैं आपको बिंदु आवेश के कारण से जो विद्युत विभव उसका फॉर्मूला बता देता हूँ। One upon four pi epsilon naught Q upon R होता है। और जब आर बराबर आप अनंत रखेंगे तो यहाँ पर जब अनंत रख देंगे तो वी का मान आ जाएगा जीरो शून्य। तो अनंत पर विद्युत विभव का मान शून्य होता है। इसका जो आंसर आएगा दोस्तों वो आएगा शून्य। अब अगला क्वेश्चन देखिए दोस्तों क्या है कि दो बिंदु आवेशों के कारण निकाय की स्थितिज ऊर्जा का व्यंजक लिखिए। इसमें हमारे को दो बिंदु आवेशों के कारण से जो स्थितिज ऊर्जा होती है उसका सूत्र लिखना है, सूत्र पुट करना है। तो देखिए दोस्तों, दो आवेशों के कारण से जो स्थितिज ऊर्जा है वो कितनी होती है उसका फॉर्मूला हम भी हमने थोड़ी देर पहले भी बताया था, एक बार फिर से देख लेंगे अब कि दो आवेश यदि मान लें कि Q1 तथा Q2 एक दूसरे से स्मॉल r दूरी पर स्थित हैं तो दोनों आवेशों के मध्य संचित स्थितिज ऊर्जा होती है K Q1 Q2 upon R। यदि दोनों आवेशों के मध्य निर्वात है तो one upon four pi epsilon naught Q one Q two upon R, ये हमारे पास में स्थितिज ऊर्जा का सूत्र हो जाएगा।
अब यहाँ पर आप देखेंगे और महत्वपूर्ण क्वेश्चन की ओर चल रहे हैं हम कि एक अल्फा कण को विराम अवस्था से, विराम अवस्था में एक बिंदु जहाँ विभव 70 वोल्ट है से दूसरे बिंदु जहाँ पर विभव 50 वोल्ट है तक ले जाने में उसकी गतिज ऊर्जा क्या होगी। तो देखिए दोस्तों, गतिज ऊर्जा हम यहाँ पर ले रहे हैं एक अल्फा कण और उस अल्फा कण को हम ले रहे हैं विराम अवस्था में एक बिंदु जहाँ विभव 70 वोल्ट है और दूसरा बिंदु जहाँ पर विभव 50 वोल्ट है तक ले जाने में उसकी गतिज ऊर्जा क्या होगी। तो जो आवेश हैं, जो धनावेश हैं दोस्तों, उच्च विभव से निम्न विभव की ओर गति करते हैं। तो यहाँ पर जो धनावेशित कण है वो है अल्फा कण और वो उच्च विभव 70 वोल्ट से निम्न विभव 50 वोल्ट की ओर गति करेगा और गति करने पर उसकी गतिज ऊर्जा में वृद्धि हो जाएगी। तो उसकी गतिज ऊर्जा में जो परिवर्तन है वो दोनों आवेशों के कारण से जो स्थितिज ऊर्जा में परिवर्तन आता है, जो विभव में परिवर्तन आता है, उसके तुल्य हम पुट कर देंगे। तो ले जाने में जो किया गया कार्य है वो गतिज ऊर्जा में परिवर्तन के तुल्य होता है। एक बार इस क्वेश्चन का सॉल्यूशन सुन लीजिए कि अल्फा कण का एक बिंदु जहाँ 70 वोल्ट विभव है, दूसरे बिंदु 50 वोल्ट के विभव तक ले जाने में जो किया गया कार्य है उसके बराबर गतिज ऊर्जा होगी। तो दोस्तों W, यहाँ पर जो W है वही है गतिज ऊर्जा। अब W किसके बराबर होता है वो देख लीजिए। W होता है Q into we, और ये जो V है वो है विभवांतर, Q यहाँ पर अल्फा है, तो यहाँ पर जो विभवांतर है दोस्तों वो है अंतिम बिंदु का विभव माइनस प्रारंभिक बिंदु का विभव या दोनों बिंदुओं के मध्य के विभवों का अंतर। तो इसमें हम पुट कर देंगे तो गतिज ऊर्जा के बराबर हमें क्या मिल रहा है, अल्फा कण। अल्फा कण पर दो प्रोटॉन जितना आवेश होता है, अल्फा कण का आवेश, तो अल्फा कण पर जो आवेश है वो दो प्रोटॉनों के तुल्य होता है। और तो दो गुणा में मैं इसमें पुट कर रहा हूं दोस्तों, इस फॉर्मूले में इसकी वैल्यू पुट करूंगा। क्यू का मान है दो, प्रोटॉन का आवेश है एक पॉइंट छह गुणा दस की घात माइनस उन्नीस और V A into V B, तो दोनों बिंदुओं के मध्य का जो विभवांतर है वो आ गया हमारे पास में सत्तर माइनस पचास बीस आ गया है। तो यहाँ से देखिए क्या आएगा, एक पॉइंट छः को आप दो से गुणा करेंगे तो तीन पॉइंट दो और सत्तर माइनस बीस तो यह आ गया बीस, सत्तर माइनस पचास बीस आ गया, गुणा दस की घात माइनस उन्नीस। इसको जब यहाँ से गुणा करेंगे तो यह आ गया हमारे पास में गति ऊर्जा का मान चौसठ गुणा दस की घात माइनस उन्नीस जूल के तुल्य। तो दोस्तों इस दसवें क्वेश्चन का जो सॉल्यूशन है वो आ गया है उसके पश्चात अगले क्वेश्चन के ओर बढ़ते हैं। ग्यारहवां क्वेश्चन देखिए, एक विद्युत क्षेत्र का विभव फलन v equal to minus five x plus three y plus root fifteen z से परिभाषित है, तो बिंदु x y z पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता का एस आई में मान क्या होगा। देखिए दोस्तों, हमें बिंदु दे रखा है एक्स वाई जेड, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। V की वैल्यू दे रखी है, तो हम ई वेक्टर बराबर देखिए दोस्तों क्या जानते हैं, ई वेक्टर बराबर जानते हैं माइनस में d v by d r r cap, ये हम जानते हैं। तो देखिए दोस्तों, यदि हम यहाँ से इस ई वेक्टर को घटकों के रूप में यदि लिख दें तो हम इसको इस तरीके से लिख सकते हैं, E x i k plus E y j k plus E z k cap बराबर। इधर भी इसको इस तरीके से लिखा जा सकता है दोस्तों। इसको भी यदि हम घटकों के रूप में व्यक्त करें तो माइनस में del v by del x i cap plus del v by del y j cap plus del v by del z k cap. तो यहाँ पर हम ई एक्स की वैल्यू यदि हम फाइंड आउट करना चाहें तो ई एक्स बराबर आ जाएगा minus del v by del x. ये अवकलन की भांति ही है, लेकिन इसको हम तब यूज में लेते हैं जब कोई पद फलन एक से अधिक चरों पर डिपेंड करता है। इसी तरीके से हम यहाँ पर फाइंड आउट करेंगे ई वाई जो कि माइनस में del v upon del y के बराबर होगा और ई जेड जो कि माइनस में del v upon del z के इक्वल होगा। तो यहाँ पर आप देखिए कि del v upon del x, del v upon del x यहाँ से हम फाइंड आउट करेंगे, तो इसको हम डिफ्रेंशिएट करेंगे। V की जो वैल्यू है वो है माइनस में five x plus three y plus under में फिफ्टीन जेड। तो y और z के जो पद हैं वो जीरो हो जाएंगे क्योंकि हम x के रेस्पेक्ट डिफ्रेंसिएशन कर रहे हैं, तो ये जीरो हो जाएगा, ये वाला पद का अवकलन भी जीरो हो जाएगा। माइनस फाइव एक्स का ये यहाँ पर माइनस माइनस तो हो जाएगा प्लस फाइव और x का हो जाएगा एक, तो ई एक्स की जो वैल्यू आएगी वो आएगी फाइव। इसी तरीके से आप देखिए ई वाई का मान, तो ई वाई का मान भी हम यहाँ से del by del y minus में five x plus three y plus root fifteen z, तो रूट फिफ्टीन जेड के अकॉर्डिंग इसका जो मान है वो क्या निकल कर आ रहा है देखिए, हम यहाँ पर इसको आप जब डिफ्रेंशिएट करेंगे तो ये एक्स और वाई के जो पद हैं वो तो हो जाएंगे शून्य, वाई के एक्स और जेड के पद तो हो जाएंगे शून्य, वाई का पद रहेगा। तो यहाँ से ये तो माइनस का साइन तो पड़ा ही है, थ्री वाई का डिफ्रेंशिएशन करेंगे तो माइनस में आ गया थ्री, वाई का हो गया वन। तो इसका जो सॉल्यूशन है ई वाई का जो मान है वो माइनस में थ्री आएगा। फिर देखिए दोस्तों ई जेड बराबर minus del V upon del Z, तो जो वैल्यू है वी की वो हम यहाँ पर पुट कर देते हैं माइनस में five x plus three y plus fifteen z, then हमें क्या मिलेगा, एक्स और वाई के पदों का अवकलन जीरो, जेड के पदों में यहाँ से ये वाला नेगेटिव साइन यहाँ अंडररूट में फिफ्टीन कांस्टेंट और जेड का अवकलन हो गया एक, तो माइनस में रूट फिफ्टीन ई जेड की वैल्यू आ चुकी है। तो हमें वैल्यू चाहिए दोस्तों विद्युत क्षेत्र की तीव्रता। तो विद्युत क्षेत्र की जो तीव्रता है ई बराबर होता है E X I K plus E Y J K plus E Z K K. तो इसके अकॉर्डिंग है हमें देखिए दोस्तों क्या मिल रहा है, ई एक्स का जो मान है वो तो है पाँच, तो पाँच आई के, ई वाई का जो मान है वो है तीन, तो माइनस तीन जे के और माइनस में पंद्रह रू अंडररूट में पंद्रह के के एफ। तो इसका जो सॉल्यूशन है दोस्तों वो ये आ चुका है और यदि इसकी मा-, इसका जो मात्रक है वो वोल्ट प्रति मीटर में हो जाएगा। यदि इसका परिमाण यदि हम फाइंड आउट करना चाहें, ई वेक्टर का मोड यदि आप गा-, फाइंड आउट करना चाहें तो आई केप, जे केप और के केप के गुणांकों का वर्ग करके अंडरूट कर दीजिए। तो आई केप का जो गुणांक है वो है पाँच, तो पाँच का वर्ग कर दिया। जे केप का गुणांक है माइनस में तीन, इसका वर्ग कर दिया। फिर है माइनस में अंडरूट में पंद्रह, इसका वर्ग कर दिया। फिर इसका रूट कर देंगे। तो यहाँ से देखिए दोस्तों क्या निकल कर आ रहा है, पाँच का स्क्वायर हो जाएगा पच्चीस प्लस नौ प्लस में आ गया आपके पास में पंद्रह, तो यहाँ यह आ गया अंडरूट में फोर्टी नाइन, तो सेवन इसका परिमाण आ गया वोल्ट प्रति मीटर। तो दोस्तों ये था ग्यारहवां क्वेश्चन और इसका फाइनल सॉल्यूशन आएगा सात वोल्ट प्रति मीटर।
बारहवां क्वेश्चन देखिए, विद्युत विभव की परिभाषा दीजिए, यह सदिश राशि है या अदिश राशि? तो देखिए विद्युत विभव एक अदिश राशि होती है, तो इस अगले वाले पार्ट का आंसर तो है अदिश राशि। अब यहाँ पर हम परिभाषित कर रहे हैं विद्युत विभव को। तो प्रति एकांक धनावेश को अनंत से विद्युत क्षेत्र के किसी बिंदु तक लाने में जो भी काम करना पड़ता है उसी को हम विद्युत विभव कहते हैं। तो इसकी डेफिनेशन देख लीजिए कि प्रति एकांक धनावेश को, प्रति एकांक धनावेश को, प्रति एकांक धनावेश को अनंत से विद्युत क्षेत्र के किसी बिंदु तक, किसी बिंदु तक विद्युत क्षेत्र के विरुद्ध लाने में किया गया कार्य, लाने में किया गया कार्य विद्युत विभव कहलाता है, विद्युत विभव कहलाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, विद्युत द्विध्रुव को बाह्य समरूप विद्युत क्षेत्र ई वेक्टर में शून्य डिग्री से 180 डिग्री तक घुमाने में किया गया कार्य का मान लिखिए। देखिए दोस्तों, किसी विद्युत द्विध्रुव को एक समान चुंबकीय क्षेत्र में घुमाने में जो किया गया कार्य है वो होता है P E cos theta one minus cos theta two. तो यहाँ पर जो थीटा वन है वो तो है जीरो डिग्री और थीटा टू है वो है 180 डिग्री, और कोस जीरो का जो मान है वो होता है एक और कोस 180 डिग्री का मान होता है माइनस एक। तो यहाँ से आप देखेंगे W is equal to P E cos zero minus cos एक सौ अस्सी, कोस जीरो का मान हो गया दोस्तों एक और कोस 180 का मान हो गया माइनस एक, माइनस माइनस प्लस एक और एक प्लस एक दो हो गया, तो W का मान आएगा टू पी ई। ये आ चुका है इस क्वेश्चन का सॉल्यूशन। अगला जो क्वेश्चन है वो देखिए क्या है कि किसी बिंदु आवेश के कारण से विद्युत विभव का सूत्र लिखिए। तो किसी बिंदु आवेश के कारण से जो विद्युत विभव का फॉर्मूला होता है वो होता है के क्यू अपॉन में आर, जिसे हम one upon four pi epsilon naught Q upon में आर भी पुट कर सकते हैं। इसमें आपको ऐसे भी पूछा जा सकता है कि बिंदु आवेश के कारण से दूरी के साथ में ग्राफ खींचिए तो V व्युत्क्रमानुपाती होता है आर के, इस टाइप का ग्राफ प्राप्त होगा। अगला जो हमारा क्वेश्चन है दोस्तों वो देखिए क्या है कि समविभव पृष्ठ किसे कहते हैं। तो एक ऐसा पृष्ठ जिस पर विद्युत विभव का मान एक समान हो समविभव पृष्ठ कहलाता है। देखिए क्या है इसकी डेफिनेशन कि विद्युत क्षेत्र में, विद्युत क्षेत्र में रखा, विद्युत क्षेत्र में रखा ऐसा पृष्ठ जिस पर विद्युत विभव एक समान हो, विद्युत विभव एक समान हो, एक समान हो, समविभव पृष्ठ कहलाता है, समविभव पृष्ठ कहलाता है। देखिए दोस्तों इसके पश्चात सोलहवां क्वेश्चन देखिए क्या है, विद्युत द्विध्रुव के कारण से किसी बिंदु पर विद्युत विभव का मान कितना होगा। देखिए दोस्तों विद्युत द्विध्रुव के कारण से किसी बिंदु पर विद्युत विभव का जो फॉर्मूला है वो होता है one upon four pi epsilon naught P cos theta upon R square minus A square cos square theta. जो जब ए का मान बहुत छोटा होता है आर की तुलना में तो हम इस फॉर्मूले में इस A square cos square theta को नगण्य मान लेते हैं तथा जो वी का फाइनली जो मान आता है वो आता है one upon four pi epsilon naught P cos theta upon R square. इस पद को हम नगण्य मानकर छोड़ देते हैं दोस्तों। तो ये है किसी विद्युत द्विध्रुव के कारण से किसी बिंदु पर विद्युत विभव का सूत्र फॉर्मूला। अब यहाँ पर देखिए समविभव पृष्ठ के कोई दो गुण लिखिए। तो दो समविभव पृष्ठ कभी भी एक दूसरे को प्रतिच्छेद नहीं करते। समविभव पृष्ठ पर किसी आवेश को एक बिंदु से दूसरे बिंदु तक ले जाने में किया गया कार्य शून्य होता है। विद्युत क्षेत्र रेखाएं समविभव पृष्ठ के लंबवत होती है। तो ये जो महत्वपूर्ण गुण है जो कि हमारे मॉडल पेपर में भी है कि समविभव पृष्ठ, समविभव पृष्ठ कभी भी एक दूसरे को प्रतिच्छेद नहीं करते, कभी भी एक दूसरे को प्रतिच्छेद नहीं करते। दूसरा जो गुण है वो देख लीजिए, विद्युत क्षेत्र रेखाएं, विद्युत क्षेत्र रेखाएं समविभव पृष्ठ के लंबवत होती है, समविभव पृष्ठ के लंबवत होती है, समविभव पृष्ठ के लंबवत होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए दोस्तों, विद्युत द्विध्रुव के निरक्ष पर विद्युत विभव का मान कितना होता है? हम किसी विद्युत द्विध्रुव के कारण से विद्युत विभव का फॉर्मूला जानते हैं, one upon four pi epsilon naught P cos theta upon R square, और निरक्ष पर थीटा बराबर हो जाता है 90 डिग्री और कोस 90 डिग्री का मान होता है जीरो, तो v का मान यहाँ पर दोस्तों शून्य आ जाएगा। इस निरक्ष के ऊपर विद्युत विभव का मान शून्य प्राप्त होगा क्योंकि कोस 90 की वैल्यू जीरो होती है। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, समविभव पृष्ठ पर किसी आवेश को एक बिंदु से दूसरे बिंदु तक ले जाने में किया गया कार्य कितना होता है? देखिए दोस्तों, कार्य बराबर होता है आवेश इंटू विभवांतर, तो V A minus V B, और समविभव पृष्ठ पर V A minus V B zero होता है। समविभव पृष्ठ पर V A minus V B, क्योंकि बिंदु ए का विभव भी वी, बिंदु बी का विभव भी वी, तो दोनों का जो अंतर है वो जीरो हो जाएगा। तो किया गया जो कार्य है दोस्तों वो भी शून्य होगा। इस क्वेश्चन का जो सॉल्यूशन है वो भी शून्य आएगा। उसके पश्चात आप देखिए क्या है कि क्या निर्वात में किसी बिंदु पर विद्युत विभव शून्य हो सकता है जबकि उस बिंदु पर विद्युत क्षेत्र शून्य नहीं हो। अभी हमने एक क्वेश्चन में देखा कि विद्युत द्विध्रुव की निरक्ष पर, विद्युत द्विध्रुव की निरक्ष पर, विद्युत द्विध्रुव की निरक्ष पर विद्युत विभव शून्य होता है, जबकि विद्युत क्षेत्र की जो तीव्रता है वो के टू पी अपॉन में आर क्यूब के इक्वल होती है, जो कि शून्य नहीं है। तो इसका आंसर है कि क्या निर्वात में किसी बिंदु पर विद्युत विभव शून्य हो सकता है? तो इसका आंसर तो है दोस्तों हाँ, हो सकता है, जबकि उस बिंदु पर विद्युत क्षेत्र शून्य नहीं है। उदाहरण हमने दे दिया विद्युत द्विध्रुव की निरक्ष पर। अब इस वीडियो का जो अंतिम और सबसे जो महत्वपूर्ण क्वेश्चन है वो अब आप लोगों के हम सामने रख रहे हैं। देखिए दोस्तों, numerical questions ही है, क्या है वो देख लीजिए कि तीन गुणा दस की घात माइनस आठ कुलाम तथा माइनस दो गुणा दस की घात माइनस आठ कुलाम के दो आवेश परस्पर पंद्रह सेंटीमीटर दूर हैं। इन दोनों आवेशों को मिलाने वाली रेखा के किस बिंदु पर विद्युत विभव शून्य होगा? दो आवेश इस तरीके से मौजूद हैं, जैसे एक को हम कह दें Q1, दूसरे को कह दें Q2, और दोनों आवेशों के मध्य की जो दूरी है वो है R। हम यहाँ पर कंसीडर कर लें कि Q1 से अक्ष दूरी पर बिंदु P है, जो कि जिस पर विद्युत विभव शून्य है। तो मैं इस डायग्राम को थोड़ा फिर से कर बना रहा हूँ। Q1 का जो मान है वो है तीन गुणा दस की घात माइनस आठ कुलाम और Q2 का जो मान है वो है माइनस दो गुणा दस की घात माइनस आठ कुलाम, और दोनों आवेशों के बीच की जो डिस्टेंस है वो है दोस्तों 15 सेंटीमीटर। यदि इस बिंदु पर हम मान लें कि जो कि इस आवेश Q1 से अक्ष दूरी पर है, इस पर विभव शून्य है, तो 15 माइनस अक्ष दूरी, इस आवेश से जो दूरी है वो 15 माइनस अक्ष सेंटीमीटर रह जाएगी। तो बिंदु P पर कुल विद्युत विभव शून्य होता है। तो बिंदु P पर, बिंदु P पर कुल विभव शून्य होगा, कुल विद्युत विभव, कुल विभव शून्य होगा, अर्थात Q1 के कारण से विभव प्लस Q2 के कारण से विभव, दोनों की वैल्यू है वो जीरो होगी। Q1 के कारण से विभव क्या होगा, K Q1 upon X plus K Q2 upon R minus X कर दीजिए, या यहाँ पर 15 माइनस एक्स कर दीजिए, इक्वल टू जीरो हो जाएगा। यहाँ से इसको हम इस तरीके से लिख सकते हैं, Q1 upon x बराबर होगा माइनस में के Q2 upon पंद्रह माइनस एक्स। सबकी वैल्यू पुट कर दीजिए, कैसे के कैंसिल हो गया। Q1 का जो मान है वो वो है तीन गुणा दस की घात माइनस आठ बट्टे में एक्स बराबर, देखिए दोस्तों यहाँ पर कैसे के कैंसिल हो गया, माइनस का साइन पड़ा है। Q2 का जो मान है वो है माइनस में दो गुणा दस की घात माइनस आठ, माइनस माइनस ये हो जाएगा प्लस पंद्रह माइनस एक्स पढ़ाई है, दस की घात माइनस आठ से दस की घात माइनस आठ कैंसिल हो गया, तीन बट्टे में एक्स बराबर आ गया यहाँ से दो बट्टे में पंद्रह माइनस एक्स। इस पंद्रह माइनस एक्स को इधर से तीन से मल्टीप्लाई यदि हम कर दें तो तीन गुणा में आ गया पंद्रह माइनस एक्स बराबर दो एक्स, इसको इससे गुणा कर दें तो पैंतालीस माइनस थ्री एक्स बराबर टू एक्स, इसको बराबर के उस तरफ ले जाएंगे तो इधर रह गया पैंतालीस बराबर आ गया फाइव एक्स, और एक्स बराबर आ गया है पैंतालीस बट्टे में पाँच बराबर आ गया है दोस्तों नौ सेंटीमीटर। तो इस क्वेश्चन का जो सॉल्यूशन है वो आएगा नौ सेंटीमीटर, अर्थात इस बिंदु से नौ सेंटीमीटर दूरी पर ये जो बिंदु P स्थित है जिस पर विद्युत विभव का मान शून्य होगा। तो दोनों बिंदुओं को मिलाने वाली रेखा के किस बिंदु पर विद्युत विभव शून्य होगा, तो जो आवेश तीन गुणा दस की घात माइनस आठ कुलाम है वहां से नौ सेंटीमीटर दूरी पर विद्युत विभव शून्य होगा। तो दोस्तों ये था जो हमारा थर्ड चैप्टर है विद्युत विभव, उससे संबंधित कुछ महत्वपूर्ण Objective question, short answer type questions, numerical questions और जो ये जो क्वेश्चंस का सॉल्यूशन हमने संग्रहण किया है, कलेक्शन किया है, वो बोर्ड एग्जाम के मॉडल पेपर और प्रीवियस ईयर के पेपर्स को ध्यान में रखते हुए किया है। आज के इस वीडियो में इतना ही। अगला जो हमारा वीडियो है वो चौथे चैप्टर का होगा। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद दोस्तों।